हेलो एवरीवन, मैं SK Singh medical admission counsellor. NEET PG 2023 का कट off revision के बाद क्या सिनेरियो है, मैं इसके बा-, बारे में डिस्कशन करने वाला हूं। वैसे स्टूडेंट जो NEET PG 2023 में कट off revision के बाद क्वालिफाई हुए हैं, ऐसे कंडीशन में हाई स्कैम हो सकता है NEET PG 2023 के लिए। ऐसे में मैं, मैं बता दूं कि जो जीरो परसेंटाइल की गई है, जो जीरो स्कोर पे भी स्टूडेंट एलिजिबल हो गए हैं, ऐसे कंडीशन में जो मैं अभी तक मैं बता दूं कि ये गवर्नमेंट की तरफ से जो डिसीजन ली गई है वो अनएक्सपेक्टेड और ये सही नहीं है, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम ले रहे हैं, एग्ज़ाम के बाद भी एग्ज़ाम का कोई वैल्यू नहीं रह गया, तो ऐसे में ये जो गवर्नमेंट की तरफ से एक्शन है उतना अच्छा सही नहीं हो सकता है। कुछ स्टूडेंट गवर्नमेंट के अगेंस्ट पीआईएल भी दर्ज कर सकते हैं। देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन मैं बता दूं कि हाई स्कैम होने वाला है। जो कॉलेजेज हैं वो काफ़ी मुंह फाड़े हुए हैं और हाई बजट का डिमांड कर रहे हैं, हाई फी का डिमांड कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल मेरिट बेसिस पे Admission होना चाहिए। कुछ स्टेट से तो ऐसा इन्फॉर्मेशन आ रहा है जो फी नहीं, ऐसा लग रहा है कि फ़ी के डबल फी नहीं, फोर टाइम एक्स्ट्रा फी का डिमांड कर रहे हैं। जैसे रेडियो के जहाँ का फी होना चाहिए टू सी आर का कंप्लीट पैकेज फॉर थ्री ईयर, लेकिन इसका फोर टाइम ज़्यादा। कुछ कॉलेज तो फोर करोड़ का भी डिमांड कर रहे हैं, कुछ कॉलेज आपको एट करोड़ का भी डिमांड कर रहे हैं। ऐसे कंडीशन में यह स्टूडेंट के फेवर में नहीं, ये कॉलेज के फेवर में डिसीजन आया है। इसे कॉलेज जो है वो काफ़ी अच्छा कमाई कर सकता है, लेकिन स्टूडेंट को नुकसानात हो सकते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है, वैसे स्टूडेंट हो सकता है इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे और काफ़ी गलत कमेंट कर सकते हैं। जो student zero marks, ten marks, fifty marks या फिर one hundred marks, one hundred fifty marks लाने के बाद भी क्वालिफाई हो चुके हैं, लेकिन आप लोग को ध्यान देने वाली बात यह है कि रेडियो डर्मा जैसे ब्रांच आपको चाहिए, भले ही आप क्वालिफाई हो चुके हैं लेकिन नहीं मिल सकता है। आपके पास यदि हाई बजट है और उसके लिए भी काफ़ी मशक्क़त करने पड़ेंगे तब ये सीटें मिल सकती है। यदि आपको मेडिसिन पीडिया गायनी जैसे ब्रांच चाहिए, इसके लिए भी आपको, आपको हाई मशक्क़त करने पड़ेंगे। जो अंडर 150 स्कोर है तो ही आपको सीट मिल सकती है, लेकिन जिनका स्कोर 100 से नीचे है तो आप लोग बिल्कुल इग्नोर करें। रेडियो डर्मा, मेडिसिन पीडिया गायनी जैसे ब्रांचेज को आप बिल्कुल, ऑर्थो जैसे ब्रांच को बिल्कुल इग्नोर करके चलें। आप क्लिनिकल में एनेस्थीसिया, ईएनटी जैसे, ऑप्था साइकेट्रिक जैसे ब्रांच को लेकर चल सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं। ये भी सीट जो मिलेगा आपको मैनेजमेंट कोटे, एनआरआई कोटे की सीटें मिल सकती है, नॉर्मल सीटें नहीं मिल सकती है। आप लोग ज़्यादातर ट्राई कीजिए कि आपको क्लिनिकल के साथ साथ नॉन क्लिनिकल अगर ब्रांच चाहिए तो आप क्लिनिकल के साथ साथ आप नॉन क्लिनिकल का काउंसलिंग कीजिए, अदरवाइज अपना प्रिपरेशन में लगे रहें। अदरवाइज ये जो है काउंसलिंग वो आपको एक मंथ का समय आपको बर्बाद कर सकता है, जो रात का नींद है वो आपको हराम कर सकता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि कभी भी जो भी सीटें मिलेंगी वो मेरिट बेसिस पे मिलेंगी। जो लास्ट ईयर के कटअप था उसके अकॉर्डिंग मिलेंगी, इसके लास्ट ईयर के कटअप था उसके अकॉर्डिंग मिलेंगे। जिनका स्कोर अच्छा है उनको सीटें मिल सकती है। लेकिन आगे ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि आपको किसी कॉलेज में सीट अगर अलॉट हो चुका है, वो कॉलेज आपको रिपोर्टिंग करने दे रहा है या नहीं, इसे भी ध्यान देना होगा। अगर रिपोर्टिंग करने नहीं दिया जा रहा है तो ऐसे में आप सख्त एक्शन ले सकते हैं कॉलेज के अगेंस्ट, क्योंकि ये कॉलेज आपके साथ एक फ्रॉड कर रही है। तो ऐसे ध्यान देना होगा आपको, किसी भी तरीके के आपको फ्रॉड मैसेज कॉल कई आ रहे होंगे आपको और गुमराह किया जा रहा होगा कि मेडिसिन का सीट आपको जिनको 50 मार्क्स है, 60 मार्क्स है, अंडर 100 मार्क्स है, अंडर 150 मार्क्स है और उन्हें डिमांड किया जा रहा होगा 150 में करा देंगे, वन करोड़ ट्वेंटी लाख में करा देंगे, या फिर आपको टू करोड़ में करा देंगे, टू करोड़ फिफ्टी लाख में करा देंगे, थ्री, थ्री करोड़ में करा देंगे, या फिर फाइव सी आर में करा देंगे, या फिर आपको टेन सी आर में ही क्यों ना करा दे, या फिर आपका सारा प्रॉपर्टी ही क्यों ना ले लो। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है। बिल्कुल ध्यान देने वाली बात है, आपको आपका सीट आपके मेरिट के अकॉर्डिंग मिलेंगे। यदि आपके पास एन आर आई का स्पॉन्सर सीट है, कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जहां एन आर आई के जो अगर आपके पास स्पॉन्सर है लेकिन ब्लड रिलेशन नहीं है, फिर भी सिर्फ स्पॉन्सर कैंडिडेट को सीट मिल सकती है। लेकिन कहीं-कहीं पे ऐसे भी है कि आपको ब्लड रिलेशन की रिक्वायरमेंट होती है। कुछ-कुछ ऐसे भी स्टेट होते हैं जहाँ मैनेजमेंट कोटे की सीटें ईजिली मिल जाती है, लेकिन इतना भी कम स्कोर पे नहीं मिलेगा। यदि आपका 150 या फिर 100 से एबव स्कोर है तो ही आपको चांसेस बन सकती है। आप ज़्यादा अनकॉन्फिडेंशियल अगर होते हैं, ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपका अगर हो रहा है तो हो सकता है कि आप अपने पैसा भी बर्बाद कर सकते हैं, फंस भी सकते हैं और सीट भी नहीं मिलेगा। और अगले साल अगर आपके पास बजट का प्रॉब्लम आया तो वो भी साल आपका चला ही जाएगा। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि काउंसलिंग करें तो सोच समझ के कीजिए, इस बार किसी पे ट्रस्ट करें तो सोच समझ के करें। बाकी यदि आप लोगों को अगर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन चाहिए, Admission चाहिए, Admission गाइडेंस चाहिए, तो वीडियो का स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ से नंबर लेके आप कॉल कर सकते हैं और Admission गाइडेंस ले सकते हैं। हाई कट ऑफ इस बार रिवाइज हो चुका है। रिवाइज होने का मतलब ये नहीं कि सभी स्टूडेंट को सीट मिल जाएगा। हाँ, सभी स्टूडेंट को सीट मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, बस वो non clinical branch, anatomy, physiology, biochemistry, forensic medicine, ये सब ब्रांच आपको मिलेगा। इसके अलावा जो ब्रांच है कम्युनिटी मेडिसिन हो सकता है, मिल सकता है, लेकिन पैथोलॉजी भी मिलना मुश्किल है उन स्टूडेंट के लिए जिनका स्कोर अंडर हंड्रेड है, अंडर हंड्रेड है, खास करके गवर्नमेंट। प्राइवेट तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन बहुत ही मशक्कत करके प्राइवेट मिलेगा, गवर्नमेंट तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, प्राइवेट बहुत ही मशक्कत करके मिलेगा। कट ऑफ जीरो होने का मतलब ये नहीं कि आपको सारे ब्रांच आपको मिल जाएंगे। एक मेरे पास फ़ोन आया जीरो मार्क्स है, एक फ़ोन आया पचास मार्क्स है, एक फ़ोन आया जिनका ट्वेंटी मार्क्स है, सर हमें डर्मा का सीट चाहिए। मैंने बोल दिया कि फोर सी आर लगेगा, फोर करोड़, लेकिन फोर करोड़ में क्या उनको टेन करोड़ में भी सीट नहीं मिलेगा। मैं इसलिए बोल दिया क्योंकि उनको सीट मिलना ही नहीं है और वो फ़ोन को रख दें। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि आपको सीटें चाहिए 100% चाहिए तो आप लास्ट ईयर, इसके लास्ट ईयर का मेरिट देखें, कट ऑफ देखें, इसके अकॉर्डिंग आप जो है से लोगों से बात करें। बात करने से पता चल जाता है कि आप किसके साथ बात कर रहे हैं, उन्होंने कितना Admission किया है, कब Admission किया है, उनसे कुछ रेफरेंस लीजिए कि आपने लास्ट ईयर किसी को Admission किसी भी स्टेट में कराया है, हमें उनसे बात कराइए, नंबर दीजिए, तब उन पर ट्रस्ट कर सकते हैं। लेकिन इस बार थोड़ा जो है अनएक्सपेक्टेड हो सकता है, हो सकता है किसी भी कॉलेज में आपको सीटें नहीं भी मिल सकती है, किसी कॉलेज में जो आपने उम्मीद नहीं किया था उसमें मिल भी सकती है, लेकिन लेकिन डिपेंड करेगा काउंसलिंग प्रोसेस पे कि काउंसलिंग किस तरीके से कराई जा रही है। वैसे ऑल इंडिया का कल से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा और सभी स्टूडेंट जो न्यूली क्वालिफाइड है अपना रजिस्ट्रेशन को कर सकते हैं और बाकी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट का अलग अलग नोटिफिकेशन आएगा, उस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा। मैं इसलिए इन्फॉर्म कर दिया कि फ्रॉड के चक्कर में नहीं पड़ना है। शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना मत। अगर फंसना होगा तो आप फंस सकते हैं, ऐसा कई स्कैम होता है, लेकिन इस साल सबसे ज़्यादा स्कैम होने वाला है NEET PG 2023 में। फिलहाल के वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।